महाराष्ट्र के अंदर जो है पूरी तरह से कोरोना के जो पेशेंट है भारी मात्रा में यहाँ पर पाए जा रहे हैं। तो इसको लेकर जो है महाराष्ट्र के अंदर बीजेपी यहाँ पर आंदोलन चला रही है। इस आंदोलन के जगह पर हम इस वक्त है आंदोलनकारियों से हम सीधा बात करेंगे, जानेंगे किस तरह की मांगे हैं उनकी, सुनते हैं। सर बताइए क्या मांगे है आपकी?
महाराष्ट्र के अंदर कोरोना की कोरोना मरीजों की संख्या पूरे भारत में सबसे ज़्यादा है और ये जो तीन पार्टियों की सरकार है ये पूरी तरह से महाराष्ट्र में कोरोना को रोकने के लिए फेल हो चुकी है। ये सरकार भी पूरी जगहों पे फेल हो चुकी है और इसलिए हमारी ये मांग है कि ये सरकार ने अब चले जाना चाहिए और उद्धव सरकार को नैतिकता के आधार पर राजीनामा देना चाहिए।
अ, सर आप क्या कहेंगे, क्या कहना है आपका?
ये जो सरकार है अभी तिघाड़ी सरकार, ये बिघाड़ी सरकार है। अभी अपने सम्माननीय मुख्यमंत्री साहब घर में बैठ के काम कर रहे हैं। एक्चुअल में उन्होंने अभी रास्ते पे उतर के ये काम करना चाहिए था, लेकिन जब उनको आमदार बनने का है तब वो बराबर राज्यपाल के वो जाके मिलते हैं, सब करते, लेकिन वो अभी कोरोना के टाइम में जितना काम करने होना वो काम नहीं कर पा रहे हो। ये निष्फल सरकार है और इन्होंने तुरंत राजीनामा देना चाहिए।
जी जी, आपका कहना है कि ग्राउंड लेवल पर काम नहीं हो रहा।
काम नहीं बिल्कुल, इसलिए तो पेशेंट बढ़ रहे हैं। अकेले उनकी आमची मुंबई आमची मुंबई बोलते हैं, उनके मुंबई में कितने सारे पेशेंट हैं।
और सर आप क्या कहेंगे, आपकी क्या भावना है?
महाराष्ट्र के अंदर जितनी संख्या से पेशेंट बढ़े हैं लॉकडाउन के बावजूद भी, वो बहुत ही चिंताजनक और राज्य को पाँच साल पीछे ले जाने वाला यानी घटना है। और बहुत ही सीरियस घटना होने के बावजूद शासन खाली टोल मटोल कर रहा है, बातें घुमा घुमा कर या बड़ी इमोशनल करके बातें हो रही है, लेकिन फील्ड पर कुछ परफेक्ट काम नहीं हो रहा है। ये सरकार पूर, पूरी तरह से नाकाम हो गई है और ये सरकार ने अभी रहना नहीं चाहिए, इन्होंने चला जाने चाहिए, नहीं तो फिर ये नहीं जाएंगे तो महाराष्ट्र पाँच साल पीछे जाएगा।
जी जी, और और भी कुछ महिलाएं हमारे साथ हैं, क्या बताएंगे, तो क्या कहना है आपका?
हमारा बुलढाणा डिस्ट्रिक्ट है वो कोरोना मुक्त हो चुका था, लेकिन ये ठाकरे सरकार जो है वो इतनी निष्प्रभ ठहरी है कि उसने जो भी है अभी कुछ भी काम नहीं किया। खुद का अपना आमदारकी का टिकट वो सिर्फ बचाने के लिए उसी में रहे थे। वो अपने घर में बैठ के अपना अपना खुद का काम देख रहे हैं, लोगों का काम नहीं देख रहे। आज हम लोग यहाँ पे उनके तरफ देखते हैं कि भाई वो हमारा क्या कर सकते हैं यहाँ पे, लेकिन कुछ नहीं। जहाँ पे जाओ वहाँ, जहाँ ग्रीन जोन में भी है वहाँ पे भी पेशेंट बढ़ रहे हैं। हमारा कोरोना मुक्त होने वाला बुलढाणा आज हमारे कोरोना बुलढाणा में आठ से ज़्यादा पेशेंट है। वो उन्होंने ये निष्प्रभ ठहरी है पूरी सरकार, इन्होंने राजीनामा देना चाहिए, घर पे बैठना चाहिए।
और भी अ, कुछ लोग हमारे साथ में हैं। सर बताइए क्या कहेंगे?
इस कोरोना महामारी के संकट में जो किसान है महा बारह बलुतेदार जो लोग हैं उनके बारे में कुछ विशेष पैकेज डिक्लेयर करने की जो आवश्यकता थी वो कुछ भी आज तक ये महाविकास आघाड़ी सरकार ने की नहीं है। और ये विविध योजना जो लागू करनी चाहिए थी उस पर फेल रह चुकी है। इसलिए हमारी मांग है कि ये सरकार चली जानी चाहिए। इसलिए हमने महाराष्ट्र बचाओ आंदोलन का आज नियोजन किया था और इस इस
जी सर।
इस मार्फत हम महाराष्ट्र सरकार का निषेध करते हैं।
जी जी जी। अ, महाराष्ट्र बचाओ इस आंदोलन को लेकर यहाँ पर जो है ये आंदोलन यहाँ पर चल रहा है। काली फीत लगाकर पूरे लोग जो है बीजेपी के यहाँ पर रास्ते पर उतर आए हैं और सोशल डिस्टेंसिंग को रखते हुए इन्होंने जो है अपना आंदोलन जो यहाँ पर चलाया है। अ, ताई आप क्या कहेंगे ये आंदोलन जो चल रहा है तो क्या है आपका कहना है?
महाराष्ट्र में अगर आप देखेंगे तो शुरू से ही ठाकरे सरकार की ओर से कोई ठोस कदम उठाते हुए आपको नहीं दिखेंगे। और आप ये भी देख सकेंगे कि जिस तरीके से प्रशासन और सरकार में कोई भी तालमेल आपको नज़र नहीं आता है। आप आज की स्थिति में 1200 से ज़्यादा आपको पुलिसकर्मी जो है कोरोना पॉजिटिव दिखेंगे, उनके लिए भी कोई भी यहाँ पर उपाय योजना करते हुए नहीं दिख रहा है सरकार। उसके बावजूद अगर आप देखेंगे तो किसानों की ओर, आज किसानों के नाम पर जो सरकार बहुत हम किसानों के ठेकेदार बनते हैं, तो उन्होंने अगर कभी ध्यान दिया है कि गए कुछ दिनों में साढ़े तीन सौ से ज़्यादा किसानों ने आत्महत्या की है, पर उनको उनसे कुछ लेना देना नहीं है। वो घर से ही काम कर रहे हैं, ना कोई बाहर निकल रहे हैं। आज बाकी अगर आप राज्यों का देखेंगे तो सभी मुख्यमंत्री बाहर निकल के कितनी अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं। बारह बलूतेदारों के लिए छोटे किस, किसानों से लेके खेत मजदूरों से लेके तो सबके जनधन खातों से लेके और खातों में उनके पैसे जमा हो रहे हैं, पर ऐसी कोई भी चीज़ यहाँ पर आप महाराष्ट्र में नहीं दिख रही है। और जो छोटे व्यवसायिक है, छोटे जिन्होंने छोटे-छोटे अपने लोन्स निकाले हैं, तो आज उनको उनके सामने बड़ा प्रश्न है कि वो लोग कैसा लोन चुकाएंगे। जो शेतकरी आत्महत्या का जो महाराष्ट्र का एक बहुत ज्वलंत प्रश्न है, उसी तरीके से कुछ दिनों बाद ना हो, भगवान न करे, पर छोटे व्यवसायिक भी इसमें उतर सकते हैं, क्योंकि आज हम, मैं खुद भी एक छोटी व्यवसायिक हूँ, मुझे पता है कि कर्जा लेने के बाद में चुकाना कितना मुश्किल हो गया है। बहुत से लोगों को अपने दुकान का रेंट भरना भी पॉसिबल नहीं हो रहा है। तो ये सरकार कर क्या रही है? सिर्फ रोज़ आके सिर्फ आप बोलेंगे गर्म पानी पियो, घर में रहो, हम तो घर में ही बैठे हैं भाई साहब, पर आप क्या कर रहे हो? आपने क्या किया? आपके प्रशासन के ओर से क्या कार्रवाई की जा रही है? कौन सी मदद पहुंचाई जा रही है? हर जगह पर ये ठाकरे सरकार फेल है। महाराष्ट्र अब कहीं से बचता हुआ नहीं दिख रहा है। महाराष्ट्र बचना है तो आपको जल्द से जल्द कुछ कार्रवाई करनी होगी, या तो फिर आपको आपका पद छोड़ना पड़ेगा।
और जैसे कि यहाँ पर महाराष्ट्र बचाओ आंदोलन यहाँ पर चल रहा है, वो पूरा बीजेपी के जो लोग हैं यहाँ पर अ, सामने आकर जो है महाराष्ट्र गवर्नमेंट का, महाराष्ट्र सरकार का यहाँ पर निषेध जो है यहाँ पर व्यक्त कर रहे। और भी कुछ लोग हमारे साथ हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। अ, सर बताइए कि क्या आपकी भावना है आज के दिन, क्या कहेंगे जो महाराष्ट्र अ, बचाओ जो आंदोलन चल रहा है?
महाराष्ट्र बचाओ आंदोलन के संबंध में ऐसा है कि जो ये लॉकडाउन अभी पिछले दो महीने से चल रहा है, महाराष्ट्र में इकतालीस हज़ार के पार, इकतालीस हज़ार प्लस जो पेशेंट्स हुए हैं, तो उसमें बुलढाणा ज़िले के अंदर अभी आ, मेरे ख्याल से थर्टी पेशेंट यानी तीस पेशेंट अपने बुलढाणा ज़िले में हुए हैं। उसमें उसके अंदर महाराष्ट्र ये सरकारी अस्पताल में पीपीई किट की कमतरता है, आरोग्य सुविधा की कमतरता है, दारू का धंधा है, गुटखे का धंधा है, वो बहुत ज़ोरों से चल रहा है। अवैध रूप से गुटखा मिल रहा है, दारू भी मिल रही है, सब चीज़ें यहाँ पे हो रही है। और
दा, दारू की दुकानें तो अभी खोल दी गई है पूरी तरह
अभी तो वो अवैध भी जो बुलढाणा के अंदर तीन दिन पहले जो चालू नहीं थी, वाइन शॉप चालू नहीं थी, वो फिर भी, और गुटखा तो चालू है। और दूसरी बात जो है, जो किसानों की नुकसान हुआ है कि किसानों को विशेष करके जो पहले बीच में एक अफवाह आई थी कि पोल्ट्री फार्म और चिकन्स और ये मटन शॉप के अंदर उसमें किसानों का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। अकेले महाराष्ट्र में कम से कम तीन हज़ार करोड़ का पोल्ट्री व्यवसाय का, का जो नुकसान हुआ है, उसके अंदर भी ठाकरे सरकार का कोई मूवमेंट दिख नहीं रहा है। उसके बाद में मक्का और धान खरीदी वो अभी तक चालू नहीं हुई है, सरकारी खरीदी वो चालू होने की होना, अभी ये लॉकडाउन के अंदर ये सब चीज़ें किसानों को परेशान कर रही है। तो हमारा ऐसा ख्याल है, हमारी ऐसी डिमांड है कि सरकार ने जल्द से जल्द किसानों को तरफ ध्यान देना चाहिए।
से। जैसे कि यहाँ पर आंदोलनकारियों ने यहाँ पर बताया कि किस तरह से किसानों की ओर और ग्राउंड लेवल पर उतरकर सरकार ने जो है काम करना चाहिए, इस तरह की भावना जो है इन पूरे आंदोलनकारियों के बीच में है। कैमरामैन योगेश के साथ में दीपक मोरे, Vidarbha TV, बुलढाणा।